<clears throat> इससे पहले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से HDFC debit card को ब्लॉक, रिप्लेस या फिर री इशू किया जाता है और अपग्रेड भी कैसे किया जाता है। आज हम जानेंगे कि किस तरह से HDFC debit card को एक्टिवेट किया जाता है। अगर आपको भी HDFC का डेबिट कार्ड मिला है और आप चाहते हो उसे एक्टिवेट करना, पिन जनरेट करना, कुछ ट्रांजैक्शन इनेबल करना, तो घर बैठे अपने मोबाइल से ही ऐसा कर सकते हो। तो आइए जान लेते हैं कैसे किया जाता है HDFC debit card को एक्टिवेट। मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं sachinmeher YouTube channel. तो HDFC के डेबिट कार्ड को एक्टिवेट करने के यहाँ पे मैं तीन से चार तरीके बताता हूँ, जिसके जरिए आप घर बैठे अपने मोबाइल से या फिर ATM में जाकर भी HDFC के डेबिट कार्ड को इनेबल या फिर एक्टिवेट कर सकते हो। सबसे पहला तरीका, आपको ATM में जाना है और ATM में जाने के बाद वहाँ पर भी ऑप्शन होता है कि इसका पिन जनरेट करना। तो आप पिन जनरेट करने के बाद ये HDFC का डेबिट कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा। दूसरा तरीका, आप नेट बैंकिंग के जरिए भी HDFC debit card को एक्टिवेट, पिन जनरेट कर सकते हो। और तीसरा तरीका, मोबाइल बैंकिंग के जरिए भी आप HDFC के डेबिट कार्ड को एक्टिवेट या फिर पिन जनरेट कर सकते हो। तो आज मैं आपको HDFC mobile banking के जरिए कैसे एक्टिवेट किया जाता है घर बैठे अपने मोबाइल से, इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको HDFC mobile banking के जरिए एक्टिवेट करने के लिए आपको HDFC application को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद आपका लॉगिन के लिए पूछेगा, जो भी आपका पासवर्ड है, एम पिन है, वो यहाँ पे इंटर करना है। तो मैं मेरा यहाँ पे एम पिन या पिन इंटर कर देता हूँ। इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो मुझे मेरे डेबिट कार्ड का पिन जनरेट करना है, उसे एक्टिवेट करना है, इसीलिए यहाँ पे ऊपर की तरफ मेनू का आइकन है, उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे pay, save, invest, borrow, your profile, तो मुझे यहाँ पे पे के ऊपर क्लिक करना है। पे के ऊपर क्लिक करने के बाद UPI, money transfer, card recharge, bill pay, cheque, तो मुझे कार्ड्स में जाना है क्योंकि कार्ड्स में ही डेबिट कार्ड आते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको आना है नीचे और यहाँ पे देख सकते हो डेबिट कार्ड करके है, वीज़ा मिलेनिया डेबिट कार्ड है और ये अभी मुझे इसे एक्टिवेट करना है, मुझे इसका पिन जनरेट करना है, इसीलिए यहाँ पे मैं उसके ऊपर क्लिक करूँगा। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है वीज़ा मिलेनिया डेबिट कार्ड। यहाँ पे सेट पिन, ब्लॉक करना चाहते हो तो ब्लॉक, शो मोर करेंगे तो यहाँ पे पूरी कार्ड डिटेल आ जाएगी, इसके बारे में पूरी जानकारी है, आपकी रिवॉर्ड पॉइंट भी यहाँ पे ही शो हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे सेट पिन करना, कस्टमाइज़ करना चाहते हो तो कस्टमाइज़ भी आपको दिखाता हूँ बाद में। तो यहाँ पे मुझे सेट पिन करना है, इसीलिए यहाँ पे मुझे एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करना मतलब पिन सेट करना, तो यहाँ पे मैं उसके ऊपर क्लिक करूँगा। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा।
तो यहाँ पे देख सकते हो, please verify your mobile number and OTP will be sent here to confirm the pin change. तो यहाँ पे जो भी ओटीपी होगा वो मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल पे जाएगा, इसीलिए यहाँ पे चेक करना है। तो मोबाइल नंबर मेरा करेक्ट है, इसीलिए यहाँ पे जो भी मेरा अभी 4 डिजिट का पिन बनाना है मैं उसके ऊपर क्लिक करके पिन जनरेट कर दूंगा। जैसे कि यहाँ पे मैं उसके ऊपर इंटर पिन करूँगा तो यहाँ पे 4 डिजिट का मुझे पिन जनरेट करना है अभी, तो मैं मेरा पिन यहाँ पे जनरेट कर देता हूँ। पिन जनरेट करने के बाद यहाँ पे नीचे की तरफ I accept का बटन है उसके ऊपर क्लिक करना है और कंफर्म का नीचे की तरफ बटन है उसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा नंबर यहाँ पे ऑटोमेटिकली डिटेक्ट किया है और मेरे नंबर पर एक, एक ओटीपी आएगा, तो वो ओटीपी यहाँ पे इंटर करना है। तो मैं नीचे की तरफ कंटिन्यू का बटन है उसके ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मेरे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी यहाँ पे इंटर करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने मेरा ओटीपी यहाँ पे एंटर किया है। इसी के साथ नीचे की तरफ कंटिन्यू का बटन है उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हो you have successfully set your debit card pin. तो अभी मेरा पिन जनरेट हो चुका है, मेरा कार्ड एक्टिवेट हो चुका है। इसके बाद मैं डन के ऊपर क्लिक करूँगा। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। तो मुझे अभी पिन तो जनरेट हो चुका, इसके बाद मेरा कस्टमाइज़ करना होता है कि मेरे ट्रांजैक्शन कौन-कौन से इनेबल है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरे जो लिमिट है टोटल लिमिट 4 लाख का है और मेरा A T M, A T M में विड्रॉल यहाँ पे 50,000 बाय डिफ़ॉल्ट होता है, लेकिन आप इसको 4 लाख टू कर सकते हो। इसी के साथ ऑनलाइन स्पेंड, जो ऑनलाइन कोई भी ट्रांजैक्शन करूंगा इस डेबिट कार्ड से, ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ होता है, तो इसे आप ऑनलाइन करना चाहते हो, ऑन करना चाहते हो तो इनेबल कर सकते हो। इसी के साथ मर्चेंट आउटलेट का यहाँ पे देख सकते हो इनेबल है, इसे डिसेबल इनेबल करना चाहते हो तो कर सकते हो। कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन यहाँ पे डिसेबल है, आप इनेबल करना चाहते हो तो इनेबल कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको कौन सा ऑनलाइन चाहिए या ऑफलाइन चाहिए या कौन सा चाहिए या नहीं, तो ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है। तो कुछ इस तरह से आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही HDFC के डेबिट कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हो और उसका ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को इनेबल या डिसेबल कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।